दोस्तों, बहुत सारे स्टूडेंट्स या बहुत सारे कंसल्टेंट्स या फिर जो इंस्टीट्यूट रन करते हैं जितने भी लोग, और खास करके स्टूडेंट्स, जो भी कोई स्टूडेंट Admission लेना चाहता है D.EL.Ed में या B.Ed में, ऐसे कोर्सेज को करने के लिए ज्यादातर आपको मैं हमेशा बोलता हूं कि गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी का रुख करें। गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी जाएं, उनके प्राइवेट कॉलेजेस होते हैं, उसमें जाके Admission लें। पर जब यहां पर Admission नहीं हो पाता या फिर आपको बचाना है साल छह महीना, तो ऐसे में आप रुख करते हैं प्राइवेट यूनिवर्सिटी की ओर। और जैसे ही प्राइवेट यूनिवर्सिटी की तरफ आप रुख करते हैं, यहां से ही कुछ प्रॉब्लम्स होनी शुरू हो जाती हैं। आप सिर्फ क्या होता है कि सिर्फ आपके कंसल्टेंट ने बोला कि इस यूनिवर्सिटी में Admission लो और आप उसके पीछे पीछे चलना शुरू कर देते हो, जबकि आप यूनिवर्सिटी को विजिट तक नहीं करते, यूनिवर्सिटी के बारे में कुछ जानते नहीं हो, फीस रसीद तो बहुत दूर की बात है, आपको इवन कोई एक प्रोस्पेक्टस तक नहीं मिलता यूनिवर्सिटी का और आप Admission ले लेते हो। सीधा एग्जाम्स देने पहुंचते हो, वहां पता चलता है आपकी फीस जमा नहीं है। ऐसे कई सारे सवाल जो आप लोगों ने हमसे पूछे थे, उन सब पर आप डिटेल में चर्चा करेंगे अपनी इस वीडियो के माध्यम से। ज्यादा कुछ जानने के लिए D.EL.Ed और B.Ed के बारे में दोस्तों बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ। दोस्तों, हो सकता है कि हमारा कोई सजेशन आपके बहुत काम का हो, हो सकता है कि जो चीजें हम लेकर आते हैं उन चीजों को देखने के बाद अपने आप को चेंजेस कर सकें जो प्रोसेस में आप Admission लेना चाहते हैं। मैं हमेशा से ही खिलाफ रहता हूं कि आप सीधा Admission ले लें और कैंपस को देखें भी नहीं, आप Admission ले लें और कैंपस तक विजिट भी ना करें, आप सिर्फ होर्डिंग्स देखें या कंसल्टेंट ने बोला Admission लेने आप चल दिए, आपने Admission लिया, फीस की रसीद तक आपके पास नहीं है, रसीद तो बहुत दूर की बात, प्रोस्पेक्टस तक आपने नहीं देखा, यूनिवर्सिटी का अप्रूवल तक आपने चेक नहीं किया, यूनिवर्सिटी कब बनी आपको यह भी नहीं पता। कोई पूछ ले आपकी यूनिवर्सिटी कहां पर है तो नाम तक कई बार तो स्टूडेंट गलत बोल रहे होते हैं। सबसे पहली बात तो आपने अगर किसी भी यूनिवर्सिटी में Admission लिया है, आप D.ED करना चाहते हो, B.Ed करना चाहते हो, खास करके बिहार के, यूपी के, राजस्थान के, हरियाणा के जो स्टूडेंट्स हैं, ये बहुत ज्यादा, बहुत बड़ी तादाद में Admission लेते हैं D.ED में या B.Ed में। आप सभी को इन बातों का ध्यान रखना चाहिए, वरना आपके साथ कोई स्कैम या फ्रॉड होने में देर नहीं लगती है। आप किसी से भी Admission लें, हमेशा पेमेंट यूनिवर्सिटी के अकाउंट में डालें और सबसे पहले आप कोशिश जरूर करें कि यूनिवर्सिटी विजिट करें और यूनिवर्सिटी कैंपस में जाकर ही फीस जमा करें और वहां से अपने नाम की रसीद कटवा लें, वरना आपके साथ प्रॉब्लम हो सकती है। आपको पता होनी चाहिए टोटल आपकी फीस कितनी है, टोटल फीस कितनी देनी है, कब कब देनी है, कितने कितने पार्ट में देनी है, पता होना चाहिए। उससे भी ज्यादा आपको पता होना चाहिए यूनिवर्सिटी की मान्यता कब आई, यूनिवर्सिटी को एनसीटीई ने कब मान्यता दी, कब अप्रूवल दिया, एग्जामिन बॉडी यूनिवर्सिटी है भी या नहीं, या सिर्फ आपने जाके Admission ले लिया किसी के बहकावे में आकर कि हाँ यूनिवर्सिटी D.ED करवाती है, यूनिवर्सिटी ने वेबसाइट पे लिख दिया, आपने देखा और जाके फीस पे कर दी। ऐसा नहीं करना चाहिए, आपके साथ प्रॉब्लम हो सकती है। जितने भी D.ED B.Ed वाले स्टूडेंट्स होते हैं वो मैक्सिमम वो लेते हैं इन डिग्रियों को सिर्फ इसलिए कि उन्हें कहीं जॉब में अप्लाई करनी है, सिर्फ लेकर घर पे तो किसी को रखनी नहीं है, जॉब में आप अप्लाई करना चाहते हो और उसके लिए आपके कुछ डॉक्यूमेंट्स बहुत पक्के होने चाहिए। आपने अगर Admission लिया है फीस की रसीद होनी चाहिए, आपके पास प्रोस्पेक्टस भी हो तो बहुत अच्छी बात है।
लाइब्रेरी कार्ड और और अच्छी बात है, साथ में ये एडमिट कार्ड होना चाहिए अगर आपने जाकर यूनिवर्सिटी कैंपस में एग्जाम्स दिए हैं। मैं जानता हूं बहुत सारे स्टूडेंट्स बहुत सारी यूनिवर्सिटी में नॉन अटेंडिंग मोड से Admission लेते हैं, हालांकि लीगल तो नहीं, पर क्या करें, आपकी मजबूरी है कि आप बहुत दूर हो या वर्किंग हो या किसी भी प्राइवेट जॉब में हो, अपनी कोई तैयारी कर रहे हो, इन सब चीजों देखते हुए, और क्योंकि आपके पास ऑप्शन है, जब तक सप्लाई है तब तक डिमांड तो ऑटोमेटिकली होगी, मतलब डिमांड पहले आएगी, सप्लाई ऑटोमेटिकली हो जाती है। बट यहां तो उल्टा चल रहा है, सप्लाई यूनिवर्सिटी कर रही है और डिमांड आप लोग कर रहे हो, तो ऐसे में सूत्रधारक होते हैं कंसल्टेंट, वो आपको Admission दिला देते हैं, अपनी थोड़ी सी कंसल्टेंसी लेते हैं। और जैसा मैं हमेशा बोलता हूं, कंसल्टेंट को सिर्फ उसकी कंसल्टेंसी दें, पूरी फीस बिल्कुल ना दें। अगर ये गलती आप कर रहे हो तो आज नहीं तो कल फंस जाओगे। ऐसी यूनिवर्सिटीज में Admission ना लें जिनको अप्रूवल अभी मिला है साल छह महीने पहले। पहले देख लें कि उस यूनिवर्सिटी का कम से कम एक बैच कंप्लीट करके निकला भी है या नहीं। वो निकलेगा, जाके कहीं जॉब में लगाएगा, वैकेंसीज आएंगी, तब पता चलेगी क्या क्या प्रॉब्लम है इस यूनिवर्सिटी के साथ। सिर्फ ऐसे ही नहीं यूनिवर्सिटी 23 में बनी, 22 में बनी, 24 में बनी, आप जाके Admission ले लो। ऐसे अगर लोगे दोस्तों फंस जाओगे, प्रॉब्लम हो जाएगी। मेरी बातों को अगर आप सीरियसली लें, हमारा बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है एजुकेशन का, उसी एक्सपीरियंस को हम आपके साथ में शेयर करते हैं। कोशिश करते हैं आप लोगों को स्कैम या फ्रॉड से बचाने की, कोशिश करते हैं आप तक पूरी सटीक इंफॉर्मेशन पहुंचाने की। दोस्तों वीडियो को ज्यादा लंबा नहीं करेंगे और जितना कुछ आपने जाना d.ED b.Ed के बारे में, किस यूनिवर्सिटी में आप Admission लेने जा रहे हैं, उसका नाम आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। हो सकता है दूसरे स्टूडेंट तक भी वो जानकारी पहुंच सके। क्या प्रॉब्लम फेस की किस यूनिवर्सिटी में Admission लेने के बाद, उसकी भी डिटेल आप कमेंट बॉक्स में डालें ताकि स्टूडेंट तक इंफॉर्मेशन पहुंच सके। और आप हमसे क्या चाहते हैं नेक्स्ट वीडियो हम किस टॉपिक पर बनाएं, उसके बारे में भी हमें आप सजेस्ट जरूर करें। दोस्तों उम्मीद करता हूं आज का हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, और अगर अच्छा लगा हो आज का वीडियो, हमारे वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों, परिजन, परिवार तक शेयर करें ताकि वो भी अपने आप को जानकार बना सकें। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में लगा bell icon जरूर दबा दें ताकि इसी तरह की जो एजुकेशनल वीडियोस हम आपके लेकर आते हैं वो आप तक पहुंच सके सबसे पहले। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद हमारे इस वीडियो के साथ बने रहने के लिए।